अज आज हम लोग पढ़ने का रहे हैं में बॉर्णिंगे स्ट्रेंट वो भाजा अध्यान, बॉर्ण विचाड, सब्द विचाड, संग्या, और संग्या के बाद आज का चिप्टर है सर्बनाव तो सर्बनाम में हम लोग पढ़ते हैं कि सर्बनाम का साथिक और्थ क्या होता है सर्बनाम का साथिक और्थ होता है सबका नाम सबका नाम या खात कहने का मतलब है कि बहुत सब्द जो सबके नामों के साथ के अस्खान पर परियोग किया जाता है इसके बाद आता है इसकी परिभासा तो सर्वनाम की परिभासा होती है कि संग्या के अस्थान पर परियुक्त करने वाले सब्द को सर्वनाम कहा जाता है अब इसके बाद इसका सर्वनाम इतने प्रकार के होते हैं तो सर्वनाम छो प्रकार के होते हैं छो प्रतार के सर्वनाम में पागा होता है पुरुस वाचक सर्वनाम, दूसरा होता है निष्चे वाचक, तीसरा होता है अनिष्चे वाचक, चोथा होता है संबंद वाचक, पाच्वा होता है प्रस्वाचक और छथा होता है नेज वाचक, ये छे प्रतार के सर्वनाम होते ह अब है कि पुरुस वाचक सर्वनाम किसे करते हैं तो पुरुस वाचक सर्वनाम कहने का मतलब है कि वो सर्वनाम जो बोलने वाला, सुनने वाला और जिसके विशे में कहा जा तो वो सर्वनाम हो जाता है आपका पुरुस वाचक सर्वनाम यानि बोलने वाला जो बेक्ति बोलेगा और सुनने वाला कोई दूसरा होगा वो उस चीज को सुनेगा और तीसरा होता है जिसके बीसे में कहा जाए जिसके बीसे में बोला जाए ये तीन प्रकार के लोग होते हैं जो पुरुष वाचक सर्वनाम में आचे हैं इसमें इसको इसके बाद आता है निष्चे वाचक सर्वनाम जाई है जो सब्दी निष्ची बस्तु को या विशे को बताएगा उसे निष्चे वाचक सर्वनाम का मतलब हो गया कि यह निष्ची चीज़ को नहीं बताएगा वो अनिष्चे वाचक सर्वनाम होता है संबंद है जारी है कि यह एक दूसरे में संबंद को अस्थाफित पड़ता है पाच्वा होता है प्रस्वाचक सर्वनाम होता है और निष्वाचक होता है जो अपने विशे में स्वेंग के लिए बोला जाता है उसे निष्वाचक सर् सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम मं कि अंतर होता है कि पुरुष वाचक आदर शूचक दिमान आपका इस दोनों बाक्रों होता है इसके बाद ऊता है दूसरा नियम की पुरुश वाचक आदर्शुक आपका प्रायम मध्यम पुरुश में या कभी-कभी अन्य पुरुश के लिए भी परियोगतिक किया जाता है किन्तु नीज वाचक सरबनाम आ तीनों पुरुश के लिए परियोग में आते हैं इसके बाद तीसरा आता है, पुरुष वाचक आप वाचक में अकेले आता है, किन्तु नीज वाचक आप वाचक में दूसरे संधिया सरवनाम के साथ भी आता है, यही आपका सरवनाम है धन्यबाद, अब आप लोग का फाइट चेप्टर लगनों गुडिया, इससे आप कुस्ट एंसर बना लीजेगा लोगनों